नमस्कार, बहुत स्वागत आपका jyotish disha satya ki raah में। आपके साथ जुड़ गया मैं आपका astrofriend Santosh Santoshi. छः तारीख आज का दिन गाज़ियाबाद वालों के नाम है। गाज़ियाबाद में आप मुलाकात कर सकते हैं, कुंडली विश्लेषण करवा सकते हैं। अमावस्या तिथि है आज। आज अमावस के दिन एक खास उपाय हम बताएंगे हर राशि के लिए, अमावस स्पेशल प्रयोग। इस उपाय को करके, इस प्रयोग को करके आप बहुत सारे चीज़ों के बारे में बहुत कुछ चीज़ें विस्तारित रूप से संतुलन में ला सकते हैं। मित्रों, ऐसे कुछ मुहूर्त होते हैं जिन मुहूर्तों पर कुछ स्पेशल प्रयोग बड़े फायदे की तरफ लेकर के जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें विस्तारित रूप से आपको जानकारी मिलेंगी। भावुका अमावस्या है आज, और दर्श अमावस्या भी कहते हैं। और बेस्ट चीज़ की आज shani jayanti है, तो इसका भी एडवांटेज, इसका भी लाभ आपको अवश्य मिलेगा। आइए शुरुआत करते हैं आज का दिव्य प्रयोग, शुभ प्रयोग, jyotish disha.
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। ज्येष्ठ अमावस्या, shani jayanti, भावुका अमावस्या, शाम को छह बजकर के सात मिनट पे अमावस समाप्त भी हो जाएगा। आज चंद्रमा वृष राशि में है, नक्षत्र रोहिणी रहेगा, योग रहेगा धृति, तदनुसार दिनांक 6 जून दिन गुरुवार। गुरुवार को राहु काल का समय दोपहर 1:30 से 3 बजे तक और गुलिक काल का समय सुबह 9 बजे से दस बजकर तीस मिनट तक। राहु काल नए और शुभ कामों के लिए शास्त्रोक्त मना होता है, इसमें नहीं किया जाता। गुलिक काल में आप कोई भी नया और शुभ काम कर सकते हैं, काम आपके बन जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात कर लेते हैं मेष से लेकर मीन तक आज के पूरे दिन के हाल की, आज की भविष्यवाणी। मेष राशि, वृषभ राशि में चंद्रमा अपनी ही उच्च राशि में होता है और रोहिणी नक्षत्र चंद्रमा का अपना नक्षत्र है। तो द्वितीयस्थ चंद्रमा पढ़ाई के लिए बहुत आदर्श स्थिति देगा, शुभ प्रभाव रहेगा।
व्यापार आपके लिए आज थोड़ा सा तनाव दे रहा है, बिजनेस बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, परेशान करेगा। प्राइवेट सेक्टर मानसिक शांति दे रहा है, सकारात्मकता रहेगी, शुभ प्रभाव आपके लिए बना हुआ है। सरकारी क्षेत्र, गवर्नमेंट सेक्टर में अगर आप जॉब करते हैं तो आपके लिए कुछ बड़ा करने का अवसर आ जाएगा। उच्च का चंद्रमा है, कोई बड़ा काम आपको आज प्राप्त होगा। दाम्पत्य जीवन मानसिक तनाव देगा आज, पति पत्नी के बीच तालमेल की कमी है, इधर उधर की बातें आपको उलझाएंगी, परेशान करेंगी। परिवार में उतार चढ़ाव बढ़ सकता है। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या और जुकाम आज हो सकता है। क्या उपाय करना है? shani jayanti स्पेशल तीन लौंग में काला धागा बांधकर शिवलिंग पे अर्पित कर दें। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत चौवन। वृषभ राशि, चंद्रमा आपकी ही राशि में है। पढ़ाई के लिए कुछ आदर्श स्थिति है, शिक्षा में बहुत कुछ सकारात्मक है, पढ़ाई की किसी तरह की चिंता ना करें, हर प्रकार से शुभता है। व्यापार आपके लिए बहुत कुछ बेहतर कर रहा है, बिजनेस आप पर कई प्रकार की ईश्वरीय कृपा दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर थोड़ा सा परेशान करेगा, संभल कर चलने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र कुछ अनुकूलता अपने आप ला रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में स्थितियां आपके अनुसार हैं। दाम्पत्य जीवन मानसिक तनाव दे रहा है, थोड़ा सा संभल कर चलने की ज़रूरत है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन वृषभ राशि हड्डियों की समस्या देगा। क्या उपाय करना है? shani jayanti अमावस्या सरसों का तेल और काजल रिंग फिंगर में लगाकर, माफ़ कीजिएगा शनि उंगली आज मध्यमा में लगाकर मस्तक को स्पर्श कर ले। देखिए शनि आपके योग कारक है, वृषभ राशि। शनि योग कारक भाग्येश और कर्मेश दोनों होते हैं, नवम और दसम के मालिक होते हैं। तो ऐसे में मस्तक पर आप इनको रखें, सजा कर रखें, आप इनको मुकुट की तरह पहन कर रखें, बहुत कुछ आपके लिए अनुकूल करेंगे। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत बासठ। मिथुन राशि, द्वादश स्थान पर चंद्रमा का प्रभाव है। पढ़ाई बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। शिक्षा थोड़ा सा संभल कर चलने की आवश्यकता है। शिक्षा की स्थिति को बेहतर करने का प्रयास करें। अचानक किसी मुश्किल की स्थिति में आप आ सकते हैं। व्यापार कुछ बेहतर स्थिति स्वतः ला रहा है। बिजनेस में आपको ज़्यादा कुछ सोचने की आवश्यकता नहीं है। मिथुन राशि, प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा अवसर करेगा। नई नौकरी की संभावनाएं प्रबल हैं। स्वास्थ्य के मामले में अच्छा, सरकारी क्षेत्र की बात करें तो आज स्थितियां थोड़ी सी आपके हाथ से बाहर जाती हुई दिखाई दे रही हैं। जैसे कोई बाहरी व्यक्ति आज हस्तक्षेप करके आपको परेशान कर सकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत कुछ अनुकूलता अपने आप ले आएगा, अपने आप सकारात्मकता रहेगी। स्वास्थ्य के मामले में आंख की समस्या और पेट की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? सरसों का तेल और काले तिल दाहिनी हथेली पर रखकर शिवलिंग पर अर्पित कर दें। आज shani jayanti अमावस्या है। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत चौवन। कर्क राशि, एकादश के चंद्रमा का प्रभाव, पढ़ाई अनुकूल, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं। व्यापार के लिए रिस्क लेना आपके लिए भारी पड़ेगा। बिजनेस में आप शांतिपूर्वक आगे बढ़ें। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नया नियम प्रतिपादित करेगा। काम में मन कम लगेगा। कुछ स्थितियां आपके हाथ से बाहर जा रही हैं। सरकारी क्षेत्र कुछ बेहतर परिणाम दे रहा। गवर्नमेंट सेक्टर में चिंता कतई ना करें। दाम्पत्य जीवन अच्छा है। पत्नी और बच्चों के साथ तालमेल अच्छा रहेगा। सपोर्ट बहुत अच्छा मिलेगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो कमर दर्द की शिकायत और घुटना परेशान करेगा। कर्क राशि क्या उपाय करना है? मध्यमा उंगली में गुड़ लगाकर शिवलिंग पे तिलक लगा दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत पचास। सिंह राशि, दसम में चंद्रमा का प्रभाव, पढ़ाई के लिए आज अवसर अच्छे मिलेंगे। शिक्षा की चिंता कदापि न करें। स्थितियां आपके पक्ष में हैं। कुछ स्थिति बेहतर परिणाम दे रही है। आप पर कुछ प्रभाव ईश्वर की कृपा का बरस रहा है।
सरकारी क्षेत्र सकारात्मक स्थिति में आ रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर को संभालने का प्रयास करें, आप पर खूब ईश्वरीय कृपा रहेगा। दाम्पत्य जीवन सिंह राशि, पत्नी का साथ मिल रहा है, सपोर्ट भी मिलेगा, एक दूसरे के साथ घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट की समस्या और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना है? उल्टी हथेली पर सरसों का तेल और नमक रखकर पीपल के नीचे डाल दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत चौवन। चर्चा कन्या राशि की। उतार चढ़ाव से युक्त दिन रहेगा, पढ़ाई नहीं हो पाएगी आज, मानसिक परेशानी रहेगी, इधर उधर की बातें आपको उलझाएंगी। प्राइवेट सेक्टर कुछ बेहतर स्थिति में आ रहा है, आप पर भगवती की कृपा है तो नौकरी में बने हुए हैं, दबदबा भी रहेगा। सरकारी क्षेत्र कई प्रकार से आपको परेशान करेगा, गवर्नमेंट सेक्टर को संभालने का प्रयास करना होगा। दाम्पत्य जीवन बेहतर है, अवसर अच्छे मिलेंगे, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, सपोर्ट बहुत अच्छा है, एक दूसरे को साथ देने में आज कामयाबी मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट की समस्या हो सकती है आज। क्या उपाय करना है कन्या राशि वालों को आज? shani jayanti स्पेशल, ओम शम शनिश्चराय नमः। मध्यमा में सरसों का तेल लगाकर कंठ को छूकर सात बार इस मंत्र का जाप कर लें। शुभ रंग आपके लिए बैगनी, भाग्य प्रतिशत पचपन। तुला राशि, चंद्रमा आ गए आज अष्टम भाव में, पढ़ाई मिला जुला असर है, शिक्षा हो जाएगी, शिक्षा की चिंता ना करें। व्यापार स्थितियां डामाडोल है, बिजनेस थोड़ा सा परेशान कर रहा है। प्राइवेट सेक्टर आपके हिसाब से चलेगा, कुछ चीज़ें बेहतरीन रिजल्ट दे रही हैं, अनुकूल स्थिति है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए कुछ अच्छा परिणाम ला रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर को आज कुछ बेहतर ढंग से आप करने में कामयाब होंगे। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति उतार चढ़ाव बढ़ रहा है आज। तुला राशि, थोड़ा सोच समझकर समझदारी का परिचय दें और चीज़ों को संतुलित करने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन दांतों की समस्या और माइग्रेन की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? नाभि को आज शहद से स्पर्श करके ओम शम शनिश्चराय नमः का जाप करिए। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृश्चिक राशि, चंद्रमा आपके सप्तम भाव में है, पढ़ाई बहुत बेहतर है, शिक्षा में किसी प्रकार का दोष नहीं है। व्यापार अनुकूल स्थिति में आज आ रहा है। बिजनेस में आपको तेजी मिलेगी आज उच्च के चंद्रमा के कारण। चंद्रमा अपने ही नक्षत्र में है, भाग्येश के नक्षत्र में है। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए नौकरी में बने रहने के लिए आज ज़्यादा मेहनत नहीं करना होगा, लेकिन सुनने का प्रयास सबको करिएगा। सरकारी क्षेत्र बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, गवर्नमेंट सेक्टर कुछ परेशानी में आपको डालने के लिए तत्पर है। दाम्पत्य जीवन की बात करेंगे तो अनोखा दिन है आज। सब कुछ बहुत सहजता के साथ चल रहा है और आप उसको मैनेज अच्छे से कर रहे हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज जुकाम खांसी के साथ साथ आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर खांसी की दिक्कत है, जुकाम की दिक्कत है, चंद्रमा लग्न को देख रहा है। आज वृश्चिक राशि वालों को उपाय के तौर पर अपने हाथों से भोलेनाथ को प्रणाम करके कच्चा दूध और उसमें काले तिल डालकर अर्पित करते हुए ओम नमः शिवाय का जाप करिएगा। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत पैंसठ। धनुराशि, चंद्रमा आ गए आज आपके छठे भाव में। पढ़ाई में बहुत डामाडोल स्थिति, शिक्षा में उतार चढ़ाव बढ़ेगा। मानसिक परेशानी भी शिक्षा में रहेगी, बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। व्यापार बेहतर परिणाम देगा, बिजनेस में आपको परेशान नहीं होना है। अवसर अच्छे मिल रहे हैं, चीज़ें अनुकूल हैं, सकारात्मक हैं। प्राइवेट सेक्टर में उतार चढ़ाव के साथ साथ आज नौकरी में धन खर्च की स्थिति थोड़ी सी बढ़ रही है। नौकरी में स्थितियां धन खर्च की बढ़ेंगी। सरकारी क्षेत्र चीज़ों को साधने में कामयाब होगा। गवर्नमेंट सेक्टर बेहतर परिणाम देगा। अवसर के साथ साथ आपको कुछ सकारात्मकता मिलेगी। दाम्पत्य जीवन पति पत्नी के बीच तालमेल बेटर कर देगा। ज़्यादा सोचिए मत, चीज़ें बेटर हो जाएंगी। स्वास्थ्य जुकाम खांसी के साथ हड्डी की समस्या है। धनुराशि क्या उपाय करना है आज?
दाहिने हथेली पे सरसों का तेल लेकर ओम शम शनिश्चराय नमः का 108 बार जाप करिए। शनि आपके लिए अकारक हैं, मारक हैं। धनुराशि, सावधानी बरतने की आवश्यकता है। डाल दीजिए आप किसी पौधे के नीचे। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत 50। मकर राशि, चंद्रमा आपके पंचम भाव में आए हैं आज। शिक्षा की स्थिति को सुदृढ़ करेंगे, पढ़ाई में आज सुधार होगा, मानसिक प्रसन्नता भी देंगे। व्यापार आपके लिए थोड़ा सा नुकसान दे रहा है। बिजनेस में आपको सावधानी बरतने की आवश्यकता है। बिजनेस को आप सावधानी पूर्वक काम बढ़ाने की आज ज़रूरत है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नया कर रहा है। मकर राशि, नया क्यों कर रहा है भाई? नया ये कि आपके ऊपर नया भार मिल सकता है, नया काम मिल सकता है। पंचम का चंद्रमा है, उच्च का चंद्रमा है, सप्तमेश है आपका। चंद्रमा नवीनीकरण है, दसम से दसम। सप्तमेश चंद्रमा का क्या संबंध हुआ? आज का नक्षत्र रोहिणी है। मेरे किसी भी वाक्य को आप जब चाहें, ध्यान दीजिएगा, मेरे किसी भी राशिफल के वाक्य को जब चाहें आप मुझसे चैलेंज के साथ पूछें, मैं गोचर को कनेक्ट करके सिद्ध कर दूंगा। भगवती साक्षी है, हवा में बात नहीं करता। ये बस जाने रहिएगा कि आचार्य जी बस कुछ भी बोल रहे हैं, नहीं, वही बोल रहे हैं जो गोचर है। सरकारी क्षेत्र में आज कुछ बड़ा होने के चांसेस हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ बड़ा होने के चांसेस हैं, सकारात्मक होने के चांसेस हैं। दाम्पत्य जीवन, संतान के विषय पर पति पत्नी के बीच मनमुटाव हो सकता है। स्वास्थ्य मात्र और मात्र जुकाम परेशान करेगा, सर में दर्द भारीपन रहेगा। क्या उपाय करना है आज shani jayanti स्पेशल? सरसों का तेल शिवलिंग पे अर्पित कर दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत 55। कुंभ राशि, चौथे में चंद्रमा, पढ़ाई की स्थिति जैसा आपने विचार किया है इंप्लीमेंट एकदम वैसा ही दिखेगा। व्यापार थोड़ा नुकसान दे रहा है, बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, परेशान हो सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर बेहतर परिणाम दे रहा है, परिस्थितियां आपके अनुसार हैं।
सरकारी क्षेत्र साध कर कदम बढ़ाते हुए आप आगे बढ़ें। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल दिव्य है। स्वास्थ्य के मामले में हार्ट की प्रॉब्लम और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने मस्तक पर सरसों का तेल का तिलक लगाइए। शनि जयंती स्पेशल। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। मीन राशि, शिक्षा बहुत अच्छी आपकी है, पढ़ाई में किसी तरह का दोष नहीं। व्यापार थोड़ा परेशानी का कारण बन रहा है। बिजनेस को बेहतर करके आप कदम बढ़ाएं। आगे चलने के लिए आपको बिजनेस पर फोकस करना होगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नुकसान की स्थिति लाएगा। अचानक से आप पर कुछ इधर उधर की चीज़ों का प्रेशर पड़ेगा। सरकारी क्षेत्र, गवर्नमेंट सेक्टर कुछ बड़ा करने के लिए आप पर ईश्वरीय कृपा दे रहा है। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच थर्ड हाउस से संबंध रखता हुआ चंद्रमा, पंचमेश चंद्रमा, नक्षत्रेश चंद्रमा अकस्मात बच्चों को लेकर कुछ चिंता और तनाव दे सकता है, तो आज दाम्पत्य जीवन आपका परेशान करेगा। क्या उपाय करना है आज? स्वास्थ्य बता दें तो आज मानसिक परेशानी, पेट की समस्या और घुटने से तकलीफ होगी। आज शनि जयंती स्पेशल शिवलिंग पर कच्चा दूध और काले तिल चढ़ाते हुए मंत्र का जाप कर लें। ओम शम शनिश्चराय नमः। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत पचास। चर्चा करेंगे अब आगे आज के सक्सेस की की। आज शनि जयंती स्पेशल सक्सेस की तीन काली मिर्च और दो लौंग दाहिने मुट्ठी में रखकर तीन बार वामावर्त अपने सर से घुमाकर किसी पौधे के नीचे डाल दीजिए, काम पूरा हो जाएगा। आज का भाग्याक्षर, दिनांक 6 जून का भाग्याक्षर मेष, ता, वृषभ, वा, मिथुन, आ, कर्क, सा, सिंह, गा, कन्या, च, तुला, हा, वृश्चिक, धा, धनु, या, मकर, खा, कुंभ, रा, मीन, ठा।
6 जून को पैदा हुए लोगों का आइए जानते हैं आज का आयुष्मान भव। 6 जून को पैदा हुए लोग एक माला गायत्री मंत्र का जाप करें। आज रुद्राभिषेक जरूर करवा लीजिएगा और जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, एक बरगद का पौधा लगाकर रुद्राभिषेक करवाएं और दो ब्राह्मण को भोजन जरूर करवा दें। आज के अंक में इतना ही। मुलाकात करिए गाजियाबाद में लगातार 15-16 को जयपुर, 20, 21, 22 बनारस। मिलने का समय सुनिश्चित कर लीजिए। नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग-अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।